Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने one of the most important chapter की शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए Geography सब्जेक्ट का नया चैप्टर का नाम है chapter number eight, introduction to economics. जी हाँ दोस्तों, नया चैप्टर की शुरुआत कर रहे हैं, फ्रेश चैप्टर एकदम, और इसका पहला लेक्चर हम आपके लिए लेकर आ गए हैं जिसमें आपको बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ें पता चलेगी इकोनॉमिक्स के बारे में जो शायद आप पहले नहीं जानते होंगे। तो शुरुआत करने के पहले यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो इंपॉर्टेंट है वो मैं बताना चाहूँगा कि आप लोग के नाइन्थ का सिलेबस साइंस का, मैथ्स का ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। हमने प्लेलिस्ट भी बना दिया है अलग अलग सब्जेक्ट्स के अलग अलग लेक्चर्स के हिसाब से, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो या फिर डायरेक्टली आप सर्च करोगे हमारा Jrtutorials का नाम आगे टाइप कर दोगे तो जो भी चैप्टर पढ़ना चाहते हो आपको मिल जाएगा। उसी के साथ हिस्ट्री, Geography, पॉलिटिकल साइंस जैसे सब्जेक्ट भी 99% कंप्लीट हो चुके हैं। ये भी आप देखोगे तो आठवां चैप्टर, इसके बाद भी दो से तीन चैप्टर बचे हुए हैं, वो भी हम लोग कंप्लीट करा देंगे। जो जितने भी चैप्टर्स बचे हुए हैं हम लोग कंप्लीट करा रहे हैं, कंटिन्यूस लेकर आ रहे हैं आपके लिए, तो आपको मिल जाएगा। और आपसे एक उम्मीद और एक रिक्वेस्ट आपसे ये भी है कि आपको अगर पता होगा तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप नहीं जानते होंगे तो दोस्तों हमने एक न्यू यूट्यूब चैनल की शुरुआत की है। अभी अभी रिसेंट में मैंने इसको एक दो दिन पहले अनाउंस किया था और वो न्यू यूट्यूब चैनल का नाम है Jrtutorials national study. और नेशनल स्टडी इसलिए रखा है क्योंकि हम नेशनल लेवल का वहाँ पे पढ़ाने वाले हैं, एनसीईआरटी लेवल का, सीबीएसई लेवल का और बहुत सारे प्रिपरेशन एग्जाम्स के लेवल का। यूपीएससी प्रिपरेशन करना चाहते हो, एनसीईआरटी के वीडियोस आपको हेल्प करेंगे। तो हमने नेशनल स्टडी चैनल बनाया हुआ है jrtutorials का, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आप लोग से बस एक ही उम्मीद है, अगर आपने वो चैनल को जाके देखा नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है ना, तो प्लीज जाके देख लेना, पसंद आएगा तो जरूर से सब्सक्राइब करना। और उसमें कुछ वीडियोस भी डाले हुए हैं, वो भी आपको देख लो, एनिमेशन के साथ वीडियो डाले हुए हैं तो आपको पसंद आ जाएगा। ठीक है, जाइए जरूर से सपोर्ट करना। ठीक है, चलिए आ जाते हैं टॉपिक पे, जो कि है introduction to Economics. तो है क्या ये introduction to Economics? तो सबसे पहले अगर हम बात करें इकोनॉमी, ठीक है ना, ये जो वर्ड है इकोनॉमी, तो इकोनॉमी का एक्चुअल में मीनिंग क्या होता है मैं आपको बताऊंगा। लेकिन एक्चुअल में इकोनॉमी का ना एक ग्रीक लैंग्वेज में एक नाम जाना जाता है, ठीक है। नॉर्मली बहुत सारे लोग इसको अलग अलग तरीके से बोलते हैं। तो इकोनॉमी या फिर इकोनॉमिक्स की मैं बात करूं, ठीक है ना, इकोनॉमिक्स, ठीक है, तो इकोनॉमिक्स जो होता है ये एक इंग्लिश वर्ड है, लेकिन इसका एक ग्रीक वर्ड है और वो ग्रीक वर्ड को बोलते हैं ओइकोनोमिया। क्या बोलते हैं? ओइकोनोमिया बोलते हैं इसको। यह है ग्रीक लैंग्वेज में और इसी का मतलब होता है दोस्तों फैमिली मैनेजमेंट। इसी का मतलब क्या होता है? Family management. तो अब ये है क्या फैमिली मैनेजमेंट, यानी कि इकोनॉमिक जो है ये है क्या? तो सबसे पहले इसको मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। जैसे कि हम एक चीज जानते हैं कि हमारे घर में कोई एक पर्सन या फिर दो पर्सन ऐसे होते हैं जो क्या करते हैं, कमाते हैं, यानी कि they work, they work and they earn some salary, ठीक है ना, उनके को कुछ सैलरी मिलती है, या फिर वो इन शॉर्ट क्या करते हैं, मनी कमाते हैं, पैसे कमाते हैं, चाहे वो काम करके कमाए, चाहे वो बिजनेस करके कमाए, चाहे वो नॉर्मली दुकानदारी करके कमाए, किसी भी तरीके से, लेकिन वो अर्न कर रहे हैं, ठीक है। अब जब पैसा हमारे घर में आता है, आपके घर में भी कुछ पैसे आते होंगे, आपके फादर कमाते होंगे, आपकी मदर कमाते होंगे, हो सकता है आपके बड़े भाई बहन होंगे वो भी कमाते होंगे, ठीक है। तो जो पैसा घर में आता है तो हम पैसे को डायरेक्टली उड़ा नहीं देते, मतलब पैसा आया चलो ये खरीदना वो खरीदना फटाफट, ऐसा नहीं करते। हम एक मैनेजमेंट करते हैं और इसी का नाम है इकोनॉमिक्स। एक्चुअली मैनेज क्या करते हैं तो हम लोग ये देखते हैं कि हमारे पास जो है वो इनकम कितना आया, हम ये देखते हैं कि हमारे पास इनकम कितना आया, वो इनकम में से हमारा एक्सपेंडिचर कितना है। समझ में आ रहा है दोस्तों मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं? एक्सपेंडिचर यानी कि खतना, कितना खत्म हो रहा है, कितना पैसा खर्च हो रहा है, और उसके बाद हम ये देखते हैं कि हमारे पास सेविंग्स कितना हो रहा है, ये भी हम देखते हैं। मिडिल क्लास फैमिली तो ऐसी ही करती है, बाकी जो बहुत ज़्यादा रिच है उनकी तो बात मैं नहीं करूंगा, हम जैसे मिडिल क्लास फैमिली यार वही करेगी ना। तो नॉर्मली क्या होता है, समझ लो हमारे घर में एक सैलरी आ रही है, एक्स वाई जेड अमाउंट की एक सैलरी आ रही है, तो हमारी जो घर में घर चलाते हैं, जैसे हमारे फादर घर चलाते हैं या फिर हमारी मदर जो है वो घर चलाती है, तो वो सब कैलकुलेट करते हैं कि हाँ कि महीने का जो राशन होगा, ठीक है, राशन को हम लोग क्या बोलते हैं, समझ लो ग्रॉसरी बोल लेते हैं, ठीक है ना, हमारे घर का ग्रॉसरी इतना जाएगा, एक्स वाई जेड अमाउंट जाएगा, इतना इतना इसमें जाएगा, ठीक है ना, ट्यूशन फी इतना जाएगा। वैसे ट्यूशन फी शायद आपको नहीं लगता होगा क्योंकि आप jrtutorials पे हमारे वीडियोस ऑनलाइन देखते होंगे तो आपको हर चीज़ फ्री में मिलता होगा, ठीक है, चलो जोक्स अपार्ट, लेकिन समझ लो आप ट्यूशन जाते होंगे तो ठीक है ना, समथिंग अमाउंट में इतना जाता होगा, ठीक है। फिर अगर आप स्कूल जाते होंगे तो स्कूल का फीस भरते होंगे तो समथिंग अमाउंट, ठीक है ना, समथिंग अमाउंट होता होगा। फिर समझ लो ट्रैवलिंग करके जाते होंगे, ठीक है ना, ट्रैवल का समथिंग अमाउंट होता होगा। तो यानी कि जितने भी बहुत सारी चीज़ें होती है, जैसे कि ठीक है ना, आप फिर मेडिकल, आपके घर में कोई ना कोई तो बीमार पड़ता ही होगा, या फिर नॉर्मल सी चीज़ों में थोड़ी बहुत तो खर्च होती है मेडिकल में, तो उसका भी एक एक्स वाई जेड अमाउंट होता होगा, ठीक है ना। इसके अलावा सोचो और क्या क्या लगता है हमारे घर में ग्रोसरी के अलावा, राशन जिसको हम लोग बोलते हैं, अभी राशन को मुझे इंग्लिश वर्ड याद नहीं आ रहा है। फिर स्टेशनरी होता है, बुक्स किताबें वगैरह, हमारे तो लगते थे बाबा स्टेशनरी के बहुत सारे पैसे खर्च हो जाते थे स्टेशनरी में, बुक्स वगैरह खरीदने में। तो इतने सारी चीज़ें हैं एक्सेट्रा एक्सेट्रा यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ क्योंकि यार इसके अलावा देखा जाए तो हर घर में बहुत सारी और चीज़ें हैं। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो रेंट पे रहते हैं, ठीक है, उनको रेंट भी देना पड़ता है अपने घर का, ठीक है, तो x Y Z amount of, तो इतने सारी चीज़ें हमारे खर्च होते हैं, यानी कि सम अमाउंट ऑफ इनकम हमें आया, कुछ पैसे हमारे मंथ के एंड में या फिर मंथ के स्टार्टिंग में क्रेडिट होते हैं, वो मंथ में हम लोग क्या करते हैं, इतने सारे खर्च करते हैं, इतने सारे क्या है हमारा एक्सपेंडिचर है, रेंट है, ग्रोसरी, ट्यूशन फीस, स्कूल की, travelling, medical, ration, stationery and there are some other things also, light bill वगैरह हो जाता है, ठीक है ना, रिचार्ज हो जाता है, टेलीफोन बिल हो जाता है, ये टीवी बिल हो जाता है, इतने सारी चीज़ अब मैं तो भूल ही रहा हूँ, लेकिन आप लोग इसको कंप्लीट कर देना। There are so many other expenses also. हम कपड़े खरीदते हैं महीने में एक, एक कपड़े तो खरीदते होंगे या दो महीने पे एक बार कपड़े खरीदते हैं, तो ऐसे छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, तो वो सब एक्सपेंडिचर में हो जाता है। फिर ये सब खर्च करने के बाद हम ये देखते हैं कि ये वाकई में कुछ पैसा बच रहा भी है कि नहीं यार, पूरा खर्च हो जा रहा है, हम ये चेक करते हैं और उसी का नाम है सेविंग्स। नॉर्मली मिडिल क्लास लोग सेविंग्स करते हैं थोड़े बहुत, यार चलो यार दस रुपये बचा लिया, बीस रुपये बचा लिया एक दिन का तो बहुत हो गया, तो ऐसा सेविंग्स करते हैं। तो ये जितने भी चीजें हैं हम इन शॉर्ट क्या कर रहे हैं, हम इन शॉर्ट फैमिली को मैनेज कर रहे हैं, हमारी फैमिली का जो इनकम है, फैमिली का जो रेवेन्यू आ रहा है उसको हम एक तरीके से मैनेज कर रहे हैं, और यही सब चीज को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, इकोनॉमिक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इकोनॉमिक्स बोलते हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। और इकोनॉमिक्स का काम वही है, to manage the things of the family, to manage the expenses, to manage the income in such a way कि हर चीज बैलेंस हो जाए, और इसी को हम लोग इकोनॉमिक्स बोलते हैं। ठीक है, तो चाहे वो एक छोटा गरीब लेबर हो, वर्कर हो, चाहे वो बहुत बड़ा रिच बिजनेसमैन हो, मनी मैनेजमेंट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि हर कोई मनी मैनेजमेंट करता है, उनको भी पता होता है कि हमारे पैसे इतने आ रहे हैं। जैसे कोई बड़ा एकदम मिलियनेयर बिलियनियर है तो वो एक तो हिसाब रखता होगा ना कि कितना पैसा जनरेट हो रहा है, हमारी कंपनी कितना पैसा बना रही है साल में, कितना टर्नओवर हो रहा है, ये सब भी देखते हैं वो लोग। तो इसी का नाम है मैनेज, क्योंकि उनको भी सैलरी देना होता है किसी को। अगर कोई बहुत बड़ा रिच पर्सन है तो उसके अंडर में पचास लोग काम कर रहे होंगे तो उसको टाइम पर सैलरी देना वो भी उनकी जिम्मेदारी है। तो ये सभी चीजें होती रहती है और इसीलिए बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं उन्होंने इकोनॉमिक्स को अलग-अलग तरीके से बोला है। तो नॉर्मली यहाँ पे एक व्यक्ति है जिनका नाम है लियोनेल रॉबिन्स, ठीक है ना, इन्होंने क्या बोला था, देखो लियो लियोनेल लियोनेल मेस्सी नहीं है <laughs> लियोनेल रॉबिन्स है, ठीक है ना, मेस्सी अलग है <laughs> फुटबॉलर है वो। तो लियोनेल रॉबिन्स जो है वो क्या कहते हैं इकोनॉमिक्स के बारे में, तो वो कहते हैं इकोनॉमिक्स एक ऐसा साइंस है जो एक रिलेशनशिप बताता है। क्या, किसके बीच में रिलेशनशिप बताता है, ह्यूमन बीइंग और मनी का जो बिहेवियर है उसके बीच में एक रिलेशनशिप बताता है। जैसे बहुत सारे लोग हैं, पैसा आया तुरंत खर्चा कर दिया, मैं आईफोन खरीदूंगा, मैं ये खरीदूंगा, मैं कपड़े खरीदूंगा, मैं गाड़ी खरीदूंगा, मैं ये करूंगा, ठीक है। तो एक हमारा मनी के साथ कैसा मैनेजमेंट है कि क्या हम मनी को बहुत संभाल के खर्च करते हैं, क्या हम आंख बंद करके खर्च करते हैं, तो वो हमारा जो रिलेशन होता है ना उसी को इकोनॉमी बोलते हैं। तो उसके अकॉर्डिंगली डेफिनेशन क्या हुआ लियोनेल रॉबिन्स के अकॉर्डिंगली कि economy is nothing but the science and it is a behaviour between the humans and the money making, ठीक है ना। तो इस प्रकार से चीजें बताया था और उसने बहुत सारी चीजें बताया कि ग्राफिकली अगर हम बात करें तो इकोनॉमी जो होता है वो कभी-कभी बहुत बढ़ भी जाता है, इकोनॉमी कभी-कभी कम भी हो जाता है, ठीक है। और ज्योग्राफिकल पैटर्न में बात करें, क्योंकि हमारा जो सब्जेक्ट है वो ज्योग्राफी हम लोग पढ़ रहे हैं, तो ज्योग्राफिकल पैटर्न में अगर हम बात करें यहाँ पे कि कितना अमाउंट ऑफ चीज हमारे पास आ रहा है, कितना अमाउंट ऑफ उसको हम लोग कंज्यूम कर रहे हैं, यानी कि अगर मेरे पास समझो कुछ पैसे आ रहे हैं तो उसको मैं कंज्यूम कितना कर रहा हूँ, तो ये भी क्या है, इकोनॉमी है। तो हर चीज जो है इसमें कवर हो जाता है, ठीक है। तो इकोनॉमी को हम लोग क्या करते हैं, ज्योग्राफिकली बात करें कि जो प्रोडक्शन होता है, डिस्ट्रीब्यूशन होता है और जो गुड्स का कंजम्पशन होता है, कितना जो सामान है वो खर्च हो रहा है, ठीक है ना, या फिर एक पर्टिकुलर रीजन में सर्विस हो रहा है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इकोनॉमी बोलेंगे। और ग्लोबल लेवल पे बात करें, यानी कि पूरे वर्ल्ड वाइड लेवल पे बात करें, तो ये जो इकोनॉमी जो होता है वो तीन टाइप के होता है। Generally there are three three types of economy. अब ये तीन टाइप्स के इकोनॉमी क्या होते हैं ये हम लोग डिस्कस करेंगे, फिर हमारा आज का जो लेक्चर है वो समाप्त हो जाएगा, क्योंकि चैप्टर बहुत छोटा सा है, इसको मैं चाहूँ तो एक लेक्चर में कंप्लीट कर दूं, लेकिन मैं चाहता हूं कि इसको दो लेक्चर में कन्वर्ट करूंगा ताकि आप लोग आराम आराम से पढ़ो, समझ समझ के पढ़ो। तो आज types of three types of economy हम लोग देखेंगे, फिर इसके आगे का जो भी पार्ट होगा वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले थ्री टाइप्स ऑफ इकोनॉमी क्या है ये हम लोग डिस्कस करते हैं। तो जनरली क्या है तीन टाइप की इकोनॉमी, बारी बारी से डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला जो टाइप का इकोनॉमी है जिसको हम लोग बोलते हैं कैपिटलिस्टिक कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी, ठीक है, कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी ये हमारा पहला टाइप का इकोनॉमी है। दूसरा जो टाइप का इकोनॉमी है दोस्तों, एक तो हो गया कैपिटलिस्टिक, दूसरा है सोशलिस्टिक, ठीक है, दूसरा टाइप का इकोनॉमी है जिसको हम लोग बोलते हैं सोशलिस्टिक इकोनॉमी, ठीक है, सोशलिस्टिक इकोनॉमी। एंड जो एक तीसरा टाइप का, थर्ड टाइप का जो इकोनॉमी है उसको हम लोग बोलते हैं मिक्स्ड इकोनॉमी। बहुत मजेदार है, इसको हम लोग तीनों को वन बाय वन एक्सप्लेन करेंगे कि इसका मतलब क्या है, ये आपको कंसेप्चुअल नॉलेज समझ में आ जाएगा, फिर तो टेंशन आपका खत्म हो जाएगा, ठीक है। और जनरली इसी टाइप के क्वेश्चन, यही क्वेश्चन तो पूछेगा, मैं बोल भी देता हूँ, चलो यही क्वेश्चन आपको पूछेगा इस चैप्टर में से। तो सबसे पहले कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी, ये ये इकोनॉमी क्या होता है? तो नॉर्मली इस इकोनॉमी में जो भी ओनरशिप होती है, जो मैनेजमेंट जो होती है, वो किसके हाथ में होती है? ये होती है दोस्तों एक किसी इंस्टीट्यूशन के हाथ में या फिर किसी एक प्राइवेट ओनर के हाथ में होती है। यानी कि जो ओनरशिप होता है, मैनेजमेंट जो होता है, वो किसी प्राइवेट इंडिविजुअल के हाथ में होता है। किसके हाथ में होता है दोस्तों? प्राइवेट इंडिविजुअल, यानी कि कोई भी एक व्यक्ति हो सकता है या फिर एक एक इंस्टीट्यूशन हो सकता है, प्राइवेट इंस्टीट्यूशन, और उसके हाथ में पूरा कंट्रोल है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर बात करूं कि पूरा देश चल रहा है, ठीक है, पूरा देश चल रहा है, लेकिन ये पूरा देश में ना ये कोई गवर्नमेंट नहीं चला रही है, ये सरकार नहीं चला रही है, ये कुछ group of particular individual person से जो ये देश को चला रहे हैं, ठीक है। तो उस टाइप के इकोनॉमी को हम लोग कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी बोलेंगे। समझ में आ रहा है कि यानी कि अगर कोई प्राइवेट इंडिविजुअल पर्सन का कंट्रोल बहुत अच्छा है किसी भी चीज के ऊपर, जैसे कोई बहुत बड़ा कंपनी का ओनर है एंड वो जो बोलेगा, जैसे पुराने जमाने में राजा महाराजा होते थे, राजा जो बोलेगा वही पूरी प्रजा करती थी, ठीक है, सेम उसी प्रकार जो प्राइवेट इंडिविजुअल पर्सन होगा पावरफुल, वो जो बोलेगा वही होगा, उसके हिसाब से चीजें होगी एंड पूरा इकोनॉमी पे कंट्रोल उस प्राइवेट इंडिविजुअल हो सकता है। और ये प्राइवेट इंडिविजुअल जरूरी नहीं सिर्फ एक हो, बहुत सारे लोग हो सकते हैं प्राइवेट इंडिविजुअल में या फिर इंस्टीट्यूशन हो सकता है। तो ये हो गया कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी। फिर अगर बात करें इनका मेन एम क्या होता है, ये जो कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी है ये प्राइवेट इंडिविजुअल का सबसे मेन मतलब होता है कि कैसे कैसे करके ज्यादा से ज्यादा वो लोग क्या कमाए, प्रॉफिट कमाए, क्योंकि उनको लेन देन से मतलब नहीं है, किसी भी आम इंसान से मतलब नहीं है। उनका मेन उद्देश्य ये है कि, कि ज्यादा से ज्यादा more profit, earn more profit, जितना हो सके हमको कमाना है। हम तो भाई, हम सरकार थोड़ी है कि हम सुनेंगे दो आ, बाकी लोग का सुनेंगे, हम आम जनता का सुनेंगे, हम कोई सरकार है क्या, मैं तो जितना कमा सकता हूं उतना कमाऊंगा। तो इस प्रकार से जो व्यक्ति होते हैं, इंडिविजुअल पर्सन, प्राइवेट पर्सन होते हैं, वो कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी को चलाते हैं, ठीक है। साथ ही में कौन सी ऐसी कंट्री है जो ये सब चीज फॉलो करती है, तो दुनिया में जापान, जर्मनी और यूएसए, यहां पे मैं लिख देता हूं, ठीक है, जर्मनी, जापान एंड यूएसए, इस प्रकार की जो कंट्रीज है, और भी है, तो इस प्रकार की जो कंट्रीज है वो जनरली कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी फॉलो करती है, यानी इनके देश में इस टाइप की इकोनॉमी फॉलो होती है जिसमें कोई बड़े group of individuals, person, private person economy को हैंडल करते हैं। ये हो गया पहला टाइप, यानी कि कैपिटलिस्टिक इकोनॉमी। उम्मीद करता हूं कि आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं जो कि हमारा अगला टाइप का इकोनॉमी है, जो कि है सोशलिस्टिक इकोनॉमी। अब ये जो सोशलिस्टिक इकोनॉमी है, ठीक है, ये नाम से पता चल जाएगा, सोशलिस्टिक यानी सोशल, सोशल मतलब सामाजिक कार्य यानी कि गवर्नमेंट। तो ये कंट्री में पूरा का पूरा जो कंट्रोल होता है, पूरा का पूरा जो कंट्रोल होता है वो गवर्नमेंट के हाथ में होता है, यानी कि कोई भी काम हो, इकोनॉमी रिलेटेड कोई भी काम है, कोई भी डिसीजन मेकिंग काम है, ये हर काम कौन करेगा, गवर्नमेंट करेगा, ठीक है। तो बेसिकली इसमें मेन इनका गोल क्या होता है, सोशल वेलफेयर करना, सामाजिक कल्याण करना। सोशल वेलफेयर मतलब क्या होता है दोस्तों, सामाजिक कल्याण। तो सामाजिक कल्याण कोई एक एक आदमी तो सोचेगा नहीं, वो पूरी सरकार सोचती है। तो पूरी सरकार जो होती है वो पूरा का पूरा ध्यान रखती है इन चीजों का कि हमारे देश में कैसे सोशल वेलफेयर हो, सामाजिक कल्याण कैसे हो, पूरा डिसीजन गवर्नमेंट का होगा और पूरा जो मनी मेकिंग जो कंट्रोल होता है वो पूरे गवर्नमेंट का होता है। तो इस हिसाब से ये चीज होता है, क्लियर है। तो ये कौन सी ऐसी कंट्री है जो पूरी की पूरी गवर्नमेंट कंट्रोल करती है दोस्तों, वो कंट्री है चाइना, रशिया, ठीक है। China and Russia are the countries, ठीक है, जो ये सोशल वेलफेयर यानी कि गवर्नमेंट काम करती है। जैसे चाइना में आपने सुना होगा कि जो चाइना का जो प्रेसिडेंट है, ठीक है ना, वो पूरा कंट्रोल करता है, उसके बिना एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। वो चाहेगा तो पूरे कंट्री में इंटरनेट बैन करवा देगा, वो चाहेगा तो पूरा वो हर सिस्टम को हटा सकता है, वो चाहेगा बोलेगा कि आईफोन मेरे कंट्री में नहीं आना चाहिए, नहीं बिकना चाहिए, तो नहीं बिकेगा। तो इस प्रकार से चीजें होती है। तो ये सबसे मेन लोग होते हैं जो चलाते हैं सोशल वेलफेयर के तौर पे, ठीक है ना। गवर्नमेंट अपने हिसाब से डिसीजन लेती है, ठीक है, पूरा पावर इतना होता है। और एक last but not the least जिसका नाम है मिक्स इकोनॉमी। तो ये क्या होता है ये हम डिस्कस करेंगे। तो मिक्सड इकोनॉमी नाम से पता चल जाता है ये मिक्स है, तो मिक्स किसका होगा, कैपिटलिस्टिक का भी होगा और सोशलिस्टिक इकोनॉमी, यानी दोनों, ये दोनों जो ऊपर पड़ा उस दोनों का मिश्रण, दोनों का मिक्सचर टाइप का जो इकोनॉमी है उसको बोलते हैं मिक्स इकोनॉमी। तो इसमें क्या होता है कि इसमें कुछ प्राइवेट लोग भी होते हैं, बड़े-बड़े प्राइवेट इंडिविजुअल भी होती है और साथ में गवर्नमेंट भी होती है, ये दोनों मिलके काम करते हैं और अच्छी तरीके से सरकार जो है वो चलाते हैं और प्राइवेट वाले भी अपना काम करते हैं, ठीक है। तो प्राइवेट एंड गवर्नमेंट जब मिलके एक बैलेंस बनाने की कोशिश करते हैं तो वो बन जाता है प्राइवेट एंड गवर्नमेंट का मिक्स इकोनॉमी। जनरली क्या होता है, पब्लिक सेक्टर होते हैं। अब आप ये चीज देख के समझ जाओगे, पब्लिक सेक्टर का मैंने नाम ले लिया तो आप एक चीज समझ जाओगे कि ये मिक्स इकोनॉमी हमारे इंडिया में फॉलो होती है। तो कौन से कौन से देश है जो मिक्स इकोनॉमी फॉलो करते हैं, हमारा इंडिया, भारत देश हमारा फॉलो करता है, साथ ही में यूनाइटेड किंगडम, ठीक है, स्वीडन, इस प्रकार से जो कुछ कंट्रीज है वो जो है मिक्स इकोनॉमी को फॉलो करते हैं, ठीक है ना, समझ में आ रहा है, ये हो गया। तो क्या होता है मिक्स इकोनॉमी में, जैसे कि पब्लिक सेक्टर बोलते थे, public sector undertaking, there are so many companies, जितने भी कंपनीज आप देखोगे बड़े बड़े, तो वो क्या होता है, प्राइवेट सेक्टर कंपनी होती है, यानी कि किसी इंडिविजुअल का होता है लेकिन गवर्नमेंट चला रही है, यानी कि दोनों मिलके बड़े बड़े लोग हैं हमारे देश में, करोड़पति लोग, वो नाम बोलने की जरूरत नहीं है, सबसे रिच पर्सन कौन है हमारे इंडिया में, आप समझ जाओगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर से करके ना। तो ये लोग एक अपना एक बहुत बड़ा रुतबा, एक बहुत बड़ा कंपनी चला रहे हैं, ठीक है, और उसको कौन हेल्प करेगा पीछे से, गवर्नमेंट। तो दोनों मिलकर कुछ काम कर रहे हैं, प्राइवेट इंडिविजुअल्स एंड गवर्नमेंट दोनों मिलकर काम कर रहे हैं, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स चला रहे हैं, पीएसयू जिसको बोलते हैं, उस टाइप की कंपनीज चलती हैं, वही पूरा का पूरा इकोनॉमी जो है पूरे इंडिया का मेंटेन करता है। इसीलिए इंडिया, यूके जैसे कंट्री इस टाइप की मिक्स इकोनॉमी को फॉलो करते हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। और यही था हमारा आज का lecture video जिसमें हमने एक्सप्लेन कर दिया कि इकोनॉमी क्या होती है, इकोनॉमी का definition point of view, economy जनरली हमारे घर टू घर कैसे चलती है economy, and most important thing three types of economy कैसे होते हैं, ये हमने आपको पूरा आज इस वीडियो के माध्यम से बता दिया। लेकिन ये चैप्टर खत्म नहीं हुआ है, ये चैप्टर में एक और चीज पढ़ना है हमें आगे जाके कि और भी ग्लोबल लेवल पे इकोनॉमी कैसे काम करती है, बाकी चीजें हैं जो है वो हम lecture number two, lecture number two में डिस्कस कर लेंगे। तो फटाफट नेक्स्ट दिन, अगले दिन में ही मैं अपलोड कर दूंगा। जैसे कि आप जानते हो कि हम कंटिन्यूसली वीडियोस बनाते रहते हैं आपके लिए, तो लेक्चर नंबर टू में आगे का जो पार्ट है वो आ जाएगा, आप लोग देख लेना और ये चैप्टर पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो इसी के साथ आज का वीडियो मैं समाप्त करता हूँ। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कॉमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज ये वीडियो को लाइक कर देना एंड शेयर कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, बाकी फ्रेंड्स फैमिली मेंबर के साथ शेयर करो कि इकोनॉमी का इतना बेहतरीन नॉलेज किसी ने नहीं दिया होगा। तो यार बेहतरीन तरीके से समझो, शॉर्ट तरीके से समझो, ठीक है। दस मिनट के अंदर हमने दस पंद्रह मिनट के अंदर ही आपको चीजें समझा दी अकॉर्डिंग टू योर सिलेबस। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि बाकी और इकोनॉमी सब मैंने एक्सप्लेन कर दिया, मैं सिलेबस के अकॉर्डिंगली बात कर रहा हूं, ठीक है। तो हमने पूरा दे दिया है, आप लोग अच्छे से पढ़ लो। पसंद आया वीडियो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, एंड फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.